नमस्कार दोस्तों, हमारे channel Maurya literature and politics में आपका स्वागत है। आज बात करेंगे भारत और Afghanistan के बीच संबंधों पर। 2021 का अगस्त महीना भारत के लिए बहुत अहम है। इसी महीने 15 अगस्त को भारत अपनी आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने जा रहा है और इसी महीने Afghanistan से अमेरिका और नेटो के सैनिक पूरी तरह से वापस चले जाएंगे और जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त हुए दो साल पूरा हो गया है। इन तमाम घटनाओं में भारत के लिए खुशी की बात यह है कि अगस्त महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता भारत को मिली है। कश्मीर और Afghanistan के मामले में कहा जा रहा है कि भारत को अध्यक्षता मिलने की टाइमिंग बहुत अच्छी है। पाकिस्तानी मीडिया और पाकिस्तानी सरकार इस बात से चिंतित है कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के दो साल पूरा होने के मौके पर पाकिस्तान चाहकर भी सुरक्षा परिषद में कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि अध्यक्षता उसके बाप भारत के पास है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की भूमिका Afghanistan को लेकर भी बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। Afghanistan का संकट भारत की विदेश नीति के लिए अभी सबसे बड़ी चुनौती है। जिस समय 27 सात 2021 को दिन मंगलवार अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन जब भारत में थे तो उसी समय तालिबान का एक प्रतिनिधिमंडल चीन के दौरे पर था, जिसका नेतृत्व मुल्ला अब्दुल गनी बरादर कर रहे थे। इस प्रतिनिधिमंडल से चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने उत्तरी चीन के तियानजिन में मुलाकात कर रहे थे। चीनी सरकारी चैनल सीजीटीएन ने यह बताया कि चीनी विदेश मंत्री वांग यी ने तालिबान से यह साफ-साफ बता दिया कि तालिबान और आतंकवाद में स्पष्ट फर्क रखना होगा और एक दूसरी शर्त चीनी विदेश मंत्री ने यह रखी कि चीन विरोधी आतंकवादी संगठन ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट में तालिबान कोई संबंध नहीं रखेगा और साथ में यूगर मुसलमानों के बारे में भी कोई हस्तक्षेप तालिबान नहीं करेगा। चीनी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता चाओ लिजियन ने कहा कि तालिबान का प्रतिनिधिमंडल चीन को आश्वस्त किया है कि Afghanistan की ज़मीन से चीन विरोधी गतिविधि नहीं होने दी जाएगी। चीन के लिए Afghanistan काफ़ी अहम है, क्योंकि मध्य एशिया तक पहुंचने के लिए Afghanistan सबसे बेहतर जरिया है।
साथ साथ चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यानी सीपीईसी की सुरक्षा के लिए तालिबान का साथ चाइना के लिए अहम है। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में चीन की यह सबसे महत्वाकांक्षी परियोजना है, जो लगभग 60 अरब डॉलर की है। यह परियोजना Afghanistan और तालिबान के बिना अधूरी है, इसीलिए चीन ने Afghanistan और तालिबान दोनों से अच्छा संबंध बनाया हुआ है, जिसका फ़ायदा चीन को यह होगा कि अगर Afghanistan की सरकार चली जाती है तो तालिबान से सौदा करना आसान हो जाएगा। दूसरी तरफ भारत ने अनाधिकारिक तौर पर तालिबान से बातचीत बहुत देर से शुरू की, क्योंकि भारत हमेशा से Afghanistan की सरकार के साथ रहा है। तालिबान को जैसा अमेरिका देखता रहा, भारत भी उसी तरह समझता रहा। एशिया प्रोग्राम के डिप्टी डायरेक्टर माइकल कागलमैन ने फॉरेन पॉलिसी मैगजीन में लिखा कि भारत और अमेरिका के हित कई मोर्चे पर साझे हैं, लेकिन Afghanistan का मामला बिल्कुल अलग है। अमेरिका जब सेना की वापसी का फैसला लिया तो स्वाभाविक तौर पर तालिबान मजबूत हुआ है और तालिबान को मजबूत होते ही Afghanistan में भारतीय हितों पर हमला होना स्वाभाविक था। तालिबान अब सत्ता तक पहुंचता दिख रहा है, जो शायद पाकिस्तान के हित में है, क्योंकि 2001 से अमेरिकी सैनिकों के आने के बाद Afghanistan में पाकिस्तान समर्थित सरकारें नहीं बन पाई हैं। भारत ने Afghanistan में बड़ा निवेश कर रखा है। भारत के लगभग 400 छोटे बड़े प्रोजेक्ट हैं, जिसमें कुछ पूरे हो गए हैं, कुछ पर काम चल रहा है। भारत 2001 से अब तक तीन अरब डॉलर की आर्थिक मदद Afghanistan को कर चुका है। यहाँ तक कि भारत Afghanistan के संसद भवन का निर्माण किया है। हेरात में बना सलमा डैम भारत का एक महत्वाकांक्षी परियोजना Afghanistan के लिए रही है। Afghanistan की सभी सरकारें भारत के करीब रही हैं, लेकिन चीन और पाकिस्तान भारत के लिए बहुत बड़ी चुनौती बनकर उभरे हैं। Afghanistan से अमेरिका के जाने के बाद जो खालीपन होगा, उसे चीन और पाकिस्तान भरते दिखाई दे रहे हैं। भारत ने पिछले कुछ हफ्तों में Afghanistan को लेकर अपनी नीति में बदलाव किया है। जून में भारत ने तालिबान से पहली बार औपचारिक बातचीत शुरू की और Afghanistan को लेकर अपना दायरा बढ़ाया है। मध्य एशिया में Afghanistan को लेकर हुई कॉन्फ्रेंस में विदेश मंत्री जयशंकर प्रसाद शामिल हुए थे।
Afghanistan में भारत के राजदूत रहे विवेक काटजू हिंदुस्तान टाइम्स में एक लेख लिखा और उसका आकलन यह किया कि भारत Afghanistan में चाइना पाकिस्तान से काफ़ी पीछे चल रहा है, क्योंकि अब अमेरिका और तालिबान में फरवरी 2020 में समझौता हुआ, लेकिन भारत तब भी सक्रिय नहीं हुआ था। भारत के रणनीतिकार मौके खोते गए। सबसे हैरानी की बात यह है कि काबुल स्थित राजनीतिक हस्तियों ने हाल ही में भारतीय नेतृत्व से बातचीत करने के बाद कहा कि भारत अभी भी वेट एंड वॉच की स्थिति में है। अभी तो भारत Afghanistan में तमाशबीन बनकर रह गया है, जिसे यही नहीं पता कि किस तरफ जाना है। 29 जुलाई को विदेश मंत्री एस जयशंकर ने राज्यसभा में बयान दिया कि Afghanistan में जबरन जो भी नतीजे आएंगे उसे भारत स्वीकार नहीं करेगा। यह तो ठीक है कि बलपूर्वक हुए परिवर्तन को स्वीकार नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर Afghanistan में बलपूर्वक कोई परिवर्तन होता है या इस तरह का कोई प्रयास किया जाता है तो क्या भारत इसका सामना करने के लिए तैयार है? अब भारत तालिबान से सीधे बात ना करके सही कर रहा है या गलत, यह तो समय बताएगा। हमारे समझ से तालिबान से किसी देश की सरकार को बात करना ठीक नहीं है, लेकिन अमेरिका, चाइना और पाकिस्तान लगातार तालिबान से बातचीत करने में लगे हैं, तो दुनिया इसका विरोध क्यों नहीं कर पा रही, यह समझ से परे है। कुछ जानकारों का मानना है कि तालिबान से संपर्क करने वाले देश इसकी कीमत चुकाएंगे, वे तालिबान का असली चेहरा नहीं देख पा रहे हैं। तालिबान इस्लामिक अमीरात बनाना चाहता है, इसका कहना है। भारत के तालिबान के विरोधाभास उभरने का इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में क्या होगा यह तो समय ही तय करेगा। भारत भी अभी इसी नीति पर भरोसा कर रहा है। तालिबान क्या है और Afghanistan में आतंक क्यों मचा रखा है? तो तालिबान कट्टरपंथी राजनीतिक आंदोलन है। इसकी सदस्यता Afghanistan और पाकिस्तान के मदरसों में पढ़ने वाले छात्रों को मिलती है। 1990 से 2001 तक Afghanistan में तालिबान का व्यापक प्रभाव था, लेकिन 2001 में जब अमेरिका और नाटो के सैनिक Afghanistan में आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई चालू किए तो तालिबान प्रभावहीन हो गया था।
Afghanistan के सटे इलाकों में पाकिस्तान के समर्थन से तालिबान जिंदा बचा रहा, लेकिन अब जब अमेरिका और नाटो की सेना वापस जा रही है तो तालिबान फिर से सिर उठाना शुरू कर दिया है। तालिबान बिल्कुल वैसा ही एक कट्टरपंथी संगठन है जैसा फ़िलिस्तीन के गाजा शहर में हमास है, जिसका गाजा पट्टी पर कब्जा है। Afghanistan के बहुत सारे क्षेत्रों पे अभी तालिबान का कब्जा हो चुका है। Afghanistan की हालत इतनी ख़राब है कि भारत अपने नागरिकों को जल्द से जल्द Afghanistan से निकल जाने की चेतावनी दिया है, जबकि अमेरिका ऐसी एडवाइजरी पहले से ही जारी कर चुका है। धन्यवाद दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।